सुरंग में फंसी इकतालीस जिंदगियों को बचाने के लिए जंग जारी। अब हैदराबाद से पहुंचा plasma cutter machine. Vertical drilling पर भी है सबकी नजर। जी हां, उत्तरकाशी के सुरंग में फंसे इकतालीस मजदूरों को बाहर निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार चल रहा है। कल ऑगर मशीन के टूटने के बाद बचाव अभियान में काफी दिक्कतें आ रही है, लेकिन अब इस दिक्कत को दूर करने के लिए हैदराबाद से प्लाज्मा कटर मशीन पहुंचा है, जिसने अपना काम करना शुरू कर दिया है। स्वयं उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने ये बातें कही है। वहीं मजदूरों को बाहर निकालने के लिए भारतीय सेना भी आज से मैनुअल ड्रिलिंग का काम शुरू करने वाली है, जिससे ये उम्मीदें लगाई जा रही है कि जल्द ही इन सभी श्रमिकों को बाहर निकाल लिया जाएगा। सीएम धामी ने कहा कि सुरंग से श्रमिकों को निकालने के लिए हम लोग सभी विकल्पों पर विचार कर रहे हैं। ड्रिलिंग में फंसे मशीन के ब्लेड को तेजी से काटने के लिए बेंगलुरु से प्लाज्मा कटर मशीन मंगवाया गया है और इस मशीन ने अब काम शुरू कर दिया है। एक घंटे के अंदर ही एक मीटर टुकड़े काटे जा चुके हैं। प्लाज्मा कटर से एक घंटे में चार मीटर टुकड़ा काटा जा सकता है। उन्होंने कहा कि इसके बाद हम लोग मैनुअल ड्रिलिंग का काम शुरू कर देंगे। आपको बता दें कि पिछले पंद्रह दिनों से इकतालीस श्रमिक इसी टनल में फंसे हुए हैं और इनमें से कई श्रमिकों की तबीयत भी खराब हो रही है, जिसके मद्देनजर चिंता की लकीरें सरकार के सिर पर साफ दिखाई दे रही है और सरकार जल्द से जल्द इस रेस्क्यू ऑपरेशन को सफल बनाने के लिए जिद्दोजहद कर रही है। हालांकि ऑगर मशीन के विफल होने के बाद अब तरह-तरह के विचार लोगों के मन में आ रहे हैं, लेकिन सरकार पूरी तत्परता से राहत बचाव कार्य में लगी हुई है और जल्द ही इन श्रमिकों को बाहर निकाले जाने की उम्मीद भी जताई जा रही है। बने रहिए इस रेस्क्यू ऑपरेशन से जुड़े अन्य अपडेट को जानते रहने के लिए Mobile News 24 पर। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अभी सब्सक्राइब जरूर कर लें।